नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल नागपाल और आप देख रहे हैं राहुल लाइव पिचासी। हम लोग हैं गाजीपुर बॉर्डर पर और गाजीपुर बॉर्डर पर जैसा कि आपको मालूम है कि किसान आंदोलन चल रहा है। कल से एक खबर बहुत सुर्खियों में है कि जो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं तीरथ सिंह रावत, अभी कुछ दिन पहले उन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी, उन्होंने एक विवादित स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा है कि लड़कियों की जो फटी जीन्स है वो कहीं ना कहीं पुरुषों को भड़काती है। उन्होंने कहा कि मैं एक बार हवाई जहाज़ में सफ़र कर रहा था और मैंने देखा कि मेरे बराबर में एक लड़की जो है वो बैठी थी। मैंने उसको देखा, ऊपर से नीचे तक देखा कि वो फटी जीन्स पहन करके बैठी थी। जो लड़कियाँ फटी जीन्स पहनती हैं वो अपने बच्चों को क्या संस्कार देंगी या भारतीय संस्कृति की क्या रक्षा कर सकती हैं। मैं अपने दर्शकों को बताता चलूँ, जिन लोगों को जानकारी नहीं है, कि तीरथ सिंह रावत की जो खुद की बेटी है वो फिल्मी दुनिया से संबंध रखती है और चक दे इंडिया एक फिल्म आई थी जिसमें उन्होंने काम भी किया था। तो वो खुद समझ सकते हैं कि जिनके घर में खुद की बेटी फिल्मी दुनिया में काम करती हो तो फिल्मी दुनिया में काम करने वाली लड़कियां कैसे कपड़े पहनती हैं, लेकिन उनको अपनी बेटी दिखाई नहीं देती, देश की बेटियों की फटी जीन्स दिखाई देती है। बस इसी मुद्दे पर हम लोग बात करेंगे और हमारे साथ दो लड़कियां हैं और एक लड़की ने तो खासतौर से फटी जीन्स पहनी है, तो मुझे आ भी या मेरे दिमाग में है कि इस पर बातचीत करनी चाहिए। कैसे देखते हो मुख्यमंत्री जी के बयान को?
मैं मतलब उनकी सोच पे देखती हूँ कि जिसकी बेटी हमारे उम्र की है और मतलब वो फटी जीन्स पहनती है तो उस पर वो ऐसे ऐसे बयान देते हैं।
मतलब अगर उन्होंने कहा कि भाई फटी जीन्स नहीं पहननी चाहिए और उसके बावजूद भी आप लोग पहन रहे हो तो मत पहनो, मुख्यमंत्री कह रहा है।
हम उनकी इस बात का विरोध कर रहे हैं ना कि जब उन उनकी सोच इतनी छोटी है कि वो अभी तक फटी हुई जीन्स पर ही टिके हैं।
अच्छा,
इस बात को उन्हें सोचना चाहिए।
नहीं, उन्हें तो सोचना चाहिए, तो आपको भी तो थोड़ा बहुत सोचना चाहिए कि अगर फटे कपड़े पहनने से कोई दिक्कत हो रही है समाज में तो मत पहनो।
किसे दिक्कत हो रही है? बॉलीवुड में एक्ट्रेस फटी जीन्स पहनती हैं, किसी को दिक्कत नहीं होती। हम आम लाइफ में फटी हुई जीन्स पहने तो सबको दिक्कत है, तो गलत है ना कहीं ना कहीं।
अगर मुख्यमंत्री कह रहे हैं वो संवैधानिक पद पर बैठे हैं और संवैधानिक पद आप समझते हैं कि एक स्टेट के मुख्यमंत्री की क्या वैल्यू होती है, उस
आपको शायद पता नहीं, उनने उस बात पे कल माफ़ी भी मांगी है।
नहीं, माफ़ी मांगी तो बाद में है ना, पहले तो वो जो उनको कहना था वो कह दिया उन्होंने।
उनकी इस, इससे उनकी सोच पता चल रही है। पहले जो मुख्यमंत्री थे उन्होंने कुछ बोला नहीं, ये मुख्यमंत्री आए, इन्होंने अभी उन्हें कुछ ही टाइम हुआ, उनने चार भड़काऊ बयान दिए हैं, जिनमें एक ये भी था फटी हुई जीन्स। तो इससे उन्हें सब जानने लगे ना कि कोई मुख्यमंत्री आए हैं उत्तराखंड में अपने।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि खुद को चमकाने के लिए, खुद को फेमस करने के लिए उन्होंने इस तरीके की स्टेटमेंट दी है।
हाँ,
मुख्यमंत्री हैं और और कितना फेमस होना, प्रधानमंत्री तो बनना नहीं है उनको।
तो इससे उन्हें अपने घर में ही पहले सुधारना चाहिए। उनकी बेटी बॉलीवुड से है तो बॉलीवुड में तो फटी हुई जीन्स क्या ये भी नहीं पहनते।
ये भी नहीं पहनते हैं। आप मुख्यमंत्री जी के बयान को कैसे देखते हो?
मैं मतलब उनको मतलब उनकी सोच का पता चल रहा है कि वो क्या थिंकिंग लेते हैं, रखते हैं लड़कियों को लेके।
उन्होंने कहा कि मैंने लड़की को ऊपर से नीचे तक कई बार देखा तब मुझे पता चला, मतलब देख क्यों रहे थे वो लड़की को?
उनका इंटरेस्ट होगा उस लड़की में, सबसे बड़ी बात तो अब यही उठती है कि जब
जिसकी खुद की बेटी।
आप मुख्यमंत्री आप मुख्यमंत्री जी के करेक्टर पर सवाल खड़े कर रहे हो?
अब जब बहुत सारी लड़कियों पे सवाल सारी लड़कियों के करेक्टर पे सवाल उठा रहे हैं तो एक अगर लड़की उनके करेक्टर पे सवाल करती है तो कोई गलत बात नहीं है ये।
जिन्होंने क्योंकि कैरेक्टर पे खड़े।
क्या कहोगे मुख्यमंत्री जी के लिए?
यही कि आपकी सोच इतनी छोटी है, हमें नहीं पता था।
देश की लड़कियों के लिए क्या कहोगे जो छोटे कपड़े पहनती हैं या फटी हुई जींस पहनती है?
मैं तो ये कहूँगी, ये इंडिया है, यहाँ सब कुछ पहनने के लिए सबको राइट है, बोलने का राइट है, पहनने का राइट, सबके अपने ओपिनियन होते हैं, किसे क्या पसंद आता है।
बोलने का राइट कहाँ बचा है? यहाँ तो एनएसए लग जाता है बोलने को।
ये इंडिया है, यहाँ सबको फ्रीडम है सब कुछ करने का। अगर एन संविधान में है, अगर देखा जाए तो सबको है फ्रीडम, यहाँ कोई भी कुछ भी बोल सकता है।
वो तो संविधान में है ना फ्रीडम, वास्तव में कहाँ है? वास्तव में कहाँ है? कोई भी कुछ भी बोल सकता है। आप नहीं मानोगे मुख्यमंत्री जी की बात, जींस पहनोगे फटी हुई।
हाँ, हम इस बात का विरोध कर रहे हैं, इसीलिए मैं आज भी फटी हुई जीन्स पहन कर आई कि मैं उनकी बात का आज भी विरोध कर रही हूँ।
आज ही विरोध करो। तो माननीय मुख्यमंत्री जी तीरथ सिंह रावत जी, अगर आप सुन रहे हैं तो देखो, मैंने बहुत समझाने की कोशिश की इन लड़कियों को कि माननीय मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि आप फटी हुई जींस मत पहनो, लेकिन लड़कियां कह रही हैं कि हम तो पहनेंगे, मुख्यमंत्री जी को जो कहना है वो कहें। अगर लड़कियां आपकी बात नहीं मान रही और आपकी खुद की बेटी फिल्मी दुनिया से संबंध रखती है और फिल्मी दुनिया की लड़कियां कैसे कपड़े पहनती हैं ये सबको पता है, तो फिर आपको कहना नहीं चाहिए। हालांकि आपने माफ़ी मांगी है, ये आपका बड़प्पन है, लेकिन मैं फिर भी कहीं ना कहीं कहना चाहूँगा, इस देश में संविधान है और संविधान में ख़ास तौर से महिलाओं को इस देश में बराबरी का अधिकार है। हम चाहते हैं कि हमारी बेटियां पढ़ लिख करके इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, प्रोफेसर बने, हवाई जहाज़ उड़ाएँ, प्रधानमंत्री बने, लेकिन अगर जब जब उनके कपड़े की बात आती है तो उनके कपड़े पर कटाक्ष किया जाता है। मैं एक बात अपने दर्शकों को यहाँ बताता चलूँ कि जो लोग कपड़ों को कोट करते हैं उनको ये मालूम होना चाहिए कि जब पाँच साल की बच्ची का बलात्कार होता है तो वहाँ कपड़े मायने नहीं रखते हैं, और इसी देश के अंदर जब साठ साल की महिला का बलात्कार होता है तो वहाँ कपड़े मायने नहीं रखते हैं। आप बलात्कार करने वाले की सोच के ऊपर डिपेंड रखते हैं, कपड़े कहीं भी और कभी भी मायने नहीं रखते हैं। हमारे घर में बहन बेटियाँ हैं, हम सब हर नारी हर हर नारी का सम्मान करते हैं और करना भी चाहिए, लेकिन कपड़ों पर कटाक्ष नहीं करना चाहिए। मैं राहुल नागपाल, कैमरामैन सी एल बोध के साथ, गाजीपुर बॉर्डर।